नमस्कार दोस्तों, fitter गुरुजी में आपका स्वागत है। हमारे बैच शून्य से शिखर में आज फिटर थ्योरी प्रथम वर्ष के पार्ट नौ में हम धातु के गुणधर्म व धातु से संबंधित महत्वपूर्ण 25 क्वेश्चन सोल्व करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लें जिससे आपको हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, हवाई जहाज निर्माण में निम्न में इसमें सबसे अधिक प्रयोग होती है। चार धातुएं दी हुई हैं। क्वेश्चन पूछा है कि हवाई जहाज के निर्माण के अंदर सबसे अधिक कौन सी धातु प्रयोग की जाती है। फर्स्ट ऑप्शन है ब्रास, बी ऑप्शन है कॉपर, जिंक, एल्युमिनियम। तो आपको पता होगा हवाई जहाज निर्माण के लिए सबसे अधिक प्रयोग में एल्युमिनियम धातु का प्रयोग किया जाता है। इसका मुख्य कारण है इसका लाइटनेस होना, इसके भार में कमी होना। इसे यह हल्की धातु होती है, इसलिए इसका हवाई जहाज निर्माण में अधिकतम प्रयोग किया जाता है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी, एल्युमिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टील में एंटीमनी मिलाने से स्टील पर क्या प्रभाव पड़ता है? अगर स्टील है, इस्पात है, उसके अंदर एंटीमनी धातु मिला दी जाए तो स्टील पर क्या प्रभाव पड़ेगा? फर्स्ट ऑप्शन है उसका गलनांक घटता है, कोई प्रभाव नहीं पड़ता, उसका गलनांक बढ़ता है, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो अगर स्टील के अंदर एंटीमनी मिला दी जाए तो स्टील पर क्या प्रभाव पड़ेगा कि उसका गलनांक बढ़ता है। एंटीमनी मिलाने से हमेशा स्टील का गलनांक बढ़ जाएगा, तो हमारा सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, उसका गलनांक बढ़ता है। एक इससे संबंधित और क्वेश्चन है कि उसका गलनांक कम कब होगा? तो बिस्मिथ मिलाने से गलनांक कम हो जाएगा। अगर उसके अंदर हम बिस्मिथ धातु मिला दें स्टील के अंदर तो उसका गलनांक घटता है और एंटीमनी मिलाने से गलनांक बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्न में से स्टेनलेस स्टील के मुख्य मिश्रण तत्व क्या है? जो स्टेनलेस स्टील है जिसको हम हिंदी में निर्मल इस्पात बोलते हैं, स्टेनलेस स्टील को हिंदी में क्या बोलते हैं? निर्मल इस्पात। अगर स्टेनलेस स्टील में मुख्य मिश्रण तत्व क्या है, किसको मिला के स्टेनलेस स्टील का निर्माण किया जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है nickel tungsten, nickel vanadium, nickel chromium, chromium tungsten. तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा निकल और क्रोमियम। निकल और क्रोमियम को मिला के स्टेनलेस स्टील निर्मल इस्पात का निर्माण किया जाता है, जिसका प्रयोग घरेलू, जो रसोई के बर्तन हैं उनको बनाने में, वह चिकित्सक उपकरण बनाने के लिए किया जाता है। तो इसके अंदर परसेंटेज की भी मात्रा पूछ ली जाती है कि स्टेनलेस स्टील के अंदर निकल व क्रोमियम का परसेंटेज क्या है। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अंदर क्रोमियम की मात्रा 18% वह निकल की मात्रा 8% होती है। तो ये भी हमें याद रखना है कि क्रोमियम 18% तथा निकल 8% होता है स्टेनलेस स्टील के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातु का वह गुण जब उस पर ताप वह दबाव डाला जाए तो वह अपना आकार बदल लेती है, उसे कहते हैं। जब कोई धातु के ऊपर ताप या दबाव डाला जाए तो वह अपनी आकृति बदल लेती है, इस गुण को हम क्या कहते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है इलास्टिसिटी, बी है प्लास्टिसिटी, सी है डक्टिलिटी, डी है टेनिसिटी। तो वो हमारा गुण हो जाएगा प्लास्टिसिटी। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा प्लास्टिसिटी। अगर कोई धातु के ऊपर हम दबाव डालते हैं या हीट दे के उसको गर्म करके दबाव डालते हैं तो वो अपनी आकृति बदल देती है, उस गुण को हम प्लास्टिसिटी सुगठितता का गुण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, धातुओं के किस गुण के कारण इसकी पतली चादरें बनाई जा सकती है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। धातु का वह कौन सा गुण है जिस गुण के कारण उसकी पतली चादरें बनाई जा सकती हैं? फर्स्ट ऑप्शन है भंगुरता, बी है मेलेबिलिटी, सी है तन्यता, डी है कठोरता। तो हमारा बी ऑप्शन राइट हो जाएगा मेलेबिलिटी। मेलेबिलिटी गुण के कारण ही धातु की पतली चादरें बनाई जा सकती हैं, जिसको हिंदी में हम आघातवर्धिनता का गुण बोलते हैं। आघातवर्धिनता के गुण के कारण धातु की पतली चादरें बनाई जा सकती हैं। इसके अलावा फर्स्ट ऑप्शन में है भंगुरता। भंगुरता का वह गुण होता है, इस गुण के कारण धातु के अगर चोट मारी जाए तो वह टुकड़े के रूप में या पाउडर के रूप में बिखर जाती है। सी ऑप्शन में है तन्यता। यह धातु का वह गुणधर्म है जिस गुणधर्म के कारण धातु के लंबे पतले तार खींचे जा सकते हैं। एक गुण है डी कठोरता। कठोरता धातु का वह गुण है जिस गुण के कारण धातु दूसरी धातु को काट सकती है तथा खुद कटने से बचे। तो हम चारों ऑप्शन क्लियर कर चुके हैं। हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मेलेबिलिटी, आघात वर्धिनता। नेक्स्ट है, धातु में भंगुरता के विपरीत गुण को कहते हैं। जो धातु है उसमें भंगुरता के विपरीत जो गुण है उसको क्या कहा जाता है? तो फर्स्ट ऑप्शन है दृढ़ता, तन्यता, प्रत्यास्था, चिम्मड़पन। तो सबसे पहले हमें भंगुरता का पता होना चाहिए कि भंगुरता का गुण क्या है, तो उसके विपरीत का हम पता लगा सकते हैं। तो भंगुरता का गुण वह गुण होता है जिस गुण के कारण धातु पर चोट मारने पर वह टुकड़े के रूप में बिखर जाए। ओके, टुकड़े के रूप में बिखर जाए या।
तो भंगुरता का गुण समझ चुके हैं हम, तो सबसे अधिक भंगुर धातु हमारी ढलवा लोहा हो गई। तो इसके विपरीत क्या होगा? विपरीत में हमारा हो जाएगा तन्यता। तन्यता के गुण में क्या होता है कि उसके हम तार खींच सकते हैं। तो भंगुरता के विपरीत बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, तन्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, धातु का वह गुण जिसके कारण उस पर चोट लगने पर वह टूट जाती है। तो भंगुरता से संबंधित आ गया जो पहले बताइए मैंने आपको डेफिनेशन। तो धातु का वह कौन सा गुण है जिस पर कारण उस पर चोट लगने पर वह टूट जाती है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा भंगुरता, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं ब्रिटलनेस। याद रखना है, कई जगह इंग्लिश में भी लिखा आता है, भंगुरता को इंग्लिश में बोला जाता है ब्रिटलनेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातु का वह गुण जिसके कारण खींचने पर वह टूटती नहीं है। धातु का कौन सा गुण है जिसके कारण उसे अगर हम खींचें तो वह टूटेगी नहीं, अपने तार के रूप में बदल जाएगी। फर्स्ट ऑप्शन है टेनेसिटी, बी है डैक्टिलिटी, सी है इलास्टिसिटी, डी है प्लास्टिसिटी। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा डैक्टिलिटी। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा डैक्टिलिटी, जिसे हिंदी में बोलते हैं हम तन्यता। तन्यता के गुण के कारण ही धातु को तारों के रूप में खींचा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, धातु का वह गुण जिसके कारण वह कटिंग करने की क्षमता रखता है। धातु का कौन सा गुण है जिस गुण के कारण वह दूसरी धातु को काटने की क्षमता रखता है, मतलब कटिंग करने की क्षमता रखता है, तो वह कौन सा गुण है? फर्स्ट ऑप्शन है भंगुरता, टफनेस, डैक्टिलिटी, हार्डनेस। तो हार्डनेस एक ऐसा गुण है जिसके कारण वह दूसरी धातु को काटने का गुण रखता है। डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस धातु का गलनांक सबसे अधिक होता है? वह कौन सी धातु है जिसका गलनांक सबसे अधिक होता है? फर्स्ट ऑप्शन है कोबाल्ट, बी है क्रोमियम, सी है वेनेडियम, डी है टंगस्टन। तो हमारा टंगस्टन का गलनांक सबसे अधिक होता है। बहुत बार पूछा हुआ क्वेश्चन है, मोस्ट क्वेश्चन है। टंगस्टन का गलनांक अधिकतम होता है कितना? 3300 डिग्री के लगभग होता है। ये भी पूछ सकते हैं कितना होता है, 3300 डिग्री के लगभग होता है। धातुओं में सबसे अधिक टंगस्टन का गलनांक होता है 3300 डिग्री। टंगस्टन के जो हमारा बल्ब होता है उसके फिलामेंट, बल्ब में जो फिलामेंट होता है वो टंगस्टन का बना हुआ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से धातु के किस गुण के कारण ठंडी अवस्था में रोलिंग करके सीट बनाई जा सकती है? धातु के किस गुण के कारण धातु को ठंडी अवस्था में रोल करके फैलाकर उसकी सीट बनाई जा सकती है? तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा आघात वर्धिनता, बी है तन्यता, सी है टफनेस, डी है लचीलापन। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन आघात वर्धिनता, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं मेलिबिलिटी। मेलिबिलिटी के गुण के कारण ही धातुओं की चदरें बनाई जा सकती हैं।
आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आ रही होगी। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, वह धातु जो निम्न में से सबसे हल्की होती है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं हमारे, तो इनमें सबसे हल्की धातु कौन सी है? फर्स्ट ऑप्शन है टीन, सिल्वर, जिंक, लिथियम। तो सबसे हल्की धातु चार ऑप्शन में से हो जाएगी हमारी लिथियम। नेक्स्ट ऑप्शन क्वेश्चन है, वह धातु जो निम्न में से सबसे भारी है। निम्न में से कौन सी सबसे भारी धातु है? ढलवा लोहा, पिटवा लोहा, मृद इस्पात, ओस्मियम। तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा डी, ओस्मियम। ओस्मियम सबसे भारी धातु है तथा हल्की है हमारी लिथियम। दोनों याद रखने हैं, वेरी मोस्ट क्वेश्चन है दोनों। नेक्स्ट है, धातु का वह गुण जिसके कारण एक धातु से दूसरी धातु को खुरचा जाता है उसे खाली स्थान कहते हैं। धातु का कौन सा गुण है जिसके कारण दूसरी धातु को खुरचा जा सके? फर्स्ट ऑप्शन है तन्यता, लचीलापन, हार्डनेस, चिमड़ता। तो हार्डनेस हमारा वह गुण है, कठोरता, जिसके कारण दूसरी धातु को खुरचा जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्न में से किस गुण के कारण तार बनाए जा सकते हैं? पहले भी हम सोल्व कर चुके हैं, कौन सा गुण है जिसके कारण हम तार बना सकते हैं। ऑप्शन में कुछ चेंजमेंट कर दिया है लैंग्वेज का। फर्स्ट ऑप्शन है भार, गलनता, चालकता, लचीलापन। तो लचीलापन के गुण के कारण हम उसके तार बना सकते हैं। डी ऑप्शन राइट हो जाएगा हमारा, लचीलापन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्न में से कौन सा धातु का भौतिक गुण नहीं है? निम्न में से धातु में कौन सा भौतिक गुण नहीं? धातु के तीन गुण होते हैं, भौतिक गुण, यांत्रिक गुण, रासायनिक गुण। तो भौतिक गुण वह गुण होते हैं जो धातु में प्रकृति से प्राप्त होते हैं, और यांत्रिक गुण वह गुण होते हैं जो मानव निर्मित होते हैं, मानव उनमें चेंजमेंट कर सकता है। ठीक है, तो इनमें से हमें भौतिक गुण नहीं है बताना है कि इनमें से भौतिक गुण कौन सा नहीं है जो प्रकृति से प्राप्त नहीं होता है। फर्स्ट ऑप्शन है भार, तो भार भौतिक गुण है, प्रकृति से प्राप्त होता है, अलग अलग सभी धातुओं का भार होता है, कोई हल्की है कोई भारी है। गलनता, गलनता भी भौतिक गुण है, प्रत्येक धातु का अलग गलनांक होता है। चालकता, चालकता भी भौतिक गुण है। लचीलापन, लचीलापन एक धातु का यांत्रिक गुण है, तो डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, लचीलापन जो एक यांत्रिक गुण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा धातु का यांत्रिक गुण है? यांत्रिक गुण जो मानव निर्मित है जिसमें परिवर्तन किया जा सकता है। फर्स्ट ऑप्शन है चुंबकीय, रंग, अपारदर्शक, चिम्मड़पन। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा चिम्मड़पन। चिम्मड़पन का गुण होता है वह यांत्रिक गुण होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्यास्था विरूपण के प्रति धातु का प्रतिरोध होता है। प्रत्यास्था, प्रत्यास्था का गुण वह गुण होता है जिस गुण के कारण धातु को दबाव देके आकृति परिवर्तन कर दिया जाए तथा दबाव हटाने पर वह अपनी पुण्य आकृति में लौट आए, वह प्रत्यास्था का गुण कहलाते हैं। तो क्वेश्चन में पूछा कि प्रत्यास्था विरूपण के प्रति धातु का प्रतिरोध होता है। ऑप्शन है चिम्मड़पन, सामर्थ्यता, दृढ़ता, विसर्पण। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा सामर्थ्यता, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा हमारा सामर्थ्यता। ओके, नेक्स्ट है, विरूपण के बाद जब भार हटा लिया जाता है तब मूल आकार में लौटने की शक्ति क्या कहलाती है? जब कोई धातु पर भार डाला जाए और वह अपनी आकृति बदल ले और फिर भार हटाने पर वह अपनी आकृति में पुनः लौट आए तो वह गुण कहलाता है। क्या कहलाएगा वह गुण? तो वह गुण प्रत्यास्था कहलाएगा, इलास्टिसिटी जिसको इंग्लिश में बोलते हैं। डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, प्रत्यास्था इलास्टिसिटी। और भार हटाने पर वह अपनी आकृति में पुनः न लौटे, इसके विपरीत, प्रत्यास्था के विपरीत भार हटाने पर वह अपनी आकृति में न लौटे तो उसको हम प्लास्टिकता बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एच एस एस औजार में कार्बन प्रतिशत होता है। जो हाई स्पीड स्टील है उसमें कार्बन कितना प्रतिशत तक होता है? ये क्वेश्चन पूछा हुआ कि हाई कार्बन स्टील के अंदर कार्बन की मात्रा कितनी होती है? एक से दो परसेंट, जीरो पॉइंट छः से जीरो पॉइंट पिचहत्तर परसेंट, सी है जीरो पॉइंट दो से जीरो पॉइंट तीन परसेंट, डी है जीरो पॉइंट पिचहत्तर से एक परसेंट तक। तो हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा जीरो पॉइंट पिचहत्तर से एक प्रतिशत तक। बी ऑप्शन राइट नहीं होगा भाई, बुक में मिस प्रिंट है। राइट आंसर होगा हमारा जीरो पॉइंट पिचहत्तर से एक प्रतिशत तक कार्बन की मात्रा होती है। वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, याद रखना है कि हाई स्पीड स्टील के अंदर कार्बन की रेंज होती है जीरो पॉइंट पिचहत्तर परसेंट से एक परसेंट के बीच में। और एक इसके अलावा और क्वेश्चन पूछा जाता है कि हाई स्पीड स्टील के अंदर मुख्य तत्व क्या है, ये मिश्रण किस चीज़ का है? तो हाई स्पीड स्टील है वो मिश्रण है टंगस्टन, क्रोमियम और वेनेडियम का, ये याद रखना है। जो हाई स्पीड स्टील है वो टंगस्टन, क्रोमियम, वेनेडियम का मिश्रण है। इसमें टंगस्टन 18% होता है, क्रोमियम 4% होता है तथा वेनेडियम 1% होता है। इसमें मुख्य मिश्रण तत्व है 18% टंगस्टन। तो आपको ये भी याद रखना है कि मिश्रण किसका है, टंगस्टन, क्रोमियम, वेनेडियम का, तथा इसमें कार्बन की रेंज, कार्बन की रेंज होती है जीरो पॉइंट पिचहत्तर से एक परसेंट तक। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, इस्पात निम्न का एक मिश्र धातु है। जो इस्पात है वो किसका मिश्रण है? तो इस्पात हमारा हो जाएगा ऑप्शन है तांबा वह टीन, बी है लोहा और कार्बन, सी है टीन और सीसा, डी है जस्ता और पीतल। तो हमारा इस्पात है वह लोहा तथा कार्बन का मिश्रण है। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, लोहा और कार्बन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्न में से किस धातु का प्रयोग इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए किया जाता है? इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या होती है? ये एक स्थायी उपचार है धातु को जंग से बचाने के लिए, स्थायी कोटिंग हो जाती है धातु के ऊपर। तो इसके अंदर किस धातु का प्रयोग किया जाता है? फर्स्ट ऑप्शन हमारा निकल, बी है टीन, सी है जिंक, डी है लेड। तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग के अंदर हम निकल का प्रयोग करते हैं। ये ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, निकल। ओके, नेक्स्ट है निकल और क्रोमियम का प्रयोग किया जाता है, एक और होती है क्रोमियम भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस धातु का प्रयोग लोहे के जोबों पर टिनिंग के लिए किया जाता है? अगर कोई लोहे का जोब है उसके ऊपर हमें टिन की कोटिंग करनी है, उसको बोलते हैं हमें टिनिंग। टिनिंग के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है कॉपर, बी है टीन, सी है लेड, डी है क्रोमियम। तो टिनिंग के लिए टीन धातु का प्रयोग किया जाता है। ओके, ये एक अस्थायी उपचार है, अर्धस्थायी, सॉरी अर्धस्थायी उपचार है। नेक्स्ट है सीमेंटेड कार्बोइड में मुख्य मिश्रण तत्व है। जो सीमेंटेड कार्बोइड धातु है उसके अंदर मुख्य मिश्रण तत्व किसका है? फर्स्ट ऑप्शन है कार्बन कोबाल्ट वह टंगस्टन, बी है कार्बन क्रोमियम वह कोबाल्ट, सी है क्रोमियम कार्बन वह निकल, डी है कार्बन सिलिकॉन वह मैग्नीज। यह एक कठोर धातु होती है सीमेंटेड कार्बोइड। इसका प्रयोग हर धातुओं को काटने के लिए किया जाता है। जैसे हाई स्पीड स्टील की कटिंग करनी है तो हमें इसके कटिंग टूल भी बनाए जाते हैं सीमेंटेड कार्बोइड के। तो यह मिश्रण किसका है? कार्बन कोबाल्ट वह टंगस्टन का। ये ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, कार्बन कोबाल्ट वह टंगस्टन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्न में से कौन सी धातु उष्मा की अच्छी सुचालक है? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, नॉर्मल क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि कौन सी धातु उष्मा की अच्छी सुचालक है। फर्स्ट ऑप्शन है एल्युमिनियम, रोटोयरन, कॉपर, लेड। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा कॉपर, सी, तांबा। तांबा उष्मा की सबसे अच्छी सुचालक है। इस प्रकार हमारे 25 क्वेश्चन पूरे होते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। धन्यवाद।